आईए आपका स्वागत है फिर से दो लड़कियों के बारे में मैं के स्टेडी अभी प्रेजेंट करने वाला हूँ ये वीडियो के माध्यम से दोनों लड़कियों को करीब करीब सेम बिमारी एक लड़की जो है उसकी उमर 25-26 साल की उसके माबाप ने उसको लाया और उसका ये पक्का वहम है कि एक पैरलाल नाम का लड़का है वो लड़का कहीं तब ये दुनिया में है वो जिवित है वो लड़का इसके उपर प्यार क रहती है और लड़के के लिए वो तर स्तिय वो सब को मेसेज़ें भेशती है को पुश्ती रहती है कि वह रेला पम लिला क्या वह का दोस्त है किया है उसका फोटोग्राफ उसके पास है ने उसने उसको कभी देखा नहीं वह किसके वह जा था उसको मालूम ने उसको कहीं से तभी मालूम हो गया कि यह कोई लड़का है और वो लेके बैटे पिछले तीन साल से यह चालो है उसको मेरे पास में लाया इसका इलाज कर दूजरी एक लड़की है वह लड़की उसको वॉइफ्रेंड था वो 10 घास में बती था कोई स्कूल में बढ़ती थी बोडिंग स्कूल में उसका बॉइफ्रेंड था अभी वो लड़का बाद में निकल गया वो अपने सिटी में चले गया वो कोई अलग स्टेट का था यह वापस आ गई अपने स्टेट में और यहां अभी अपने गाउं आने के बाद में भी उसक उसको ब्लॉक करके रख दिया अभी बड़ा भी हो गया ये मतलब 10th class का था कि जब वो उसके साथ में प्यार कर दी थी अभी चार पास साल उसके बाद में हो गए उसको लगता है कि नहीं वो तो कभी ना कभी मुझे जो ब्लॉक किया हो निकालेंगा वो कभी ना कभी मिलेगा मैं उसको धुन के निकालूंगी वो कहा है तो और मुझे उसके साथ में बात करने हैं कम सको एक बार तो बात कर दो मैं शादी नहीं करने वालो के साथ में शादी करना भी नहीं है मगर हम अच्छे दोस्ते और वो टालता रहता है अभी वो कहा है मालम भी नहीं है उसको एक ना एक दिन जरूर मिलेगा, एक ना एक दिन वो शायदी कर लेगा, वो पक्का दिमाग में बैठके है, और वो किसके साथ में बाच्चित नहीं करती, अपने आप अकलिया के लिए रहती है, पर उसकी दिमाग में वो ही चलता है, कि वो लड़का मुझे कब मिलेगा, एक वो लड़की बोलती कि नहीं नहीं, मुझे तो वो ही चाहिए करें, मतलब ये एक दूसरा है, तिसरा भी एक केस लड़के का है, अब लड़का क्या बोल रहा है कि मेरी जो गल्फ्रेंड है, वो भी और कहीं दूर है, वो लड़की नहीं इसको ब्लॉक करके रख दिया है, म मुझे हाँ बोलेंगी और शादी करेंगी, अब ये सब भहम लोगों के है, एक्चुली में कितना है, वास्तों में कितना है, वास्तों में कितना प्यार हुआ है लोगों का, वास्तों में क्या था, दुनों तरफ से प्यार था कि नहीं था, कुछ मालूम नहीं मगर इनके प तब Facebook, WhatsApp इसके नतीज है, यह तो आपको सबको बताईए, क्योंकि आप तो Facebook में WhatsApp ने कहां किसका लिंक लग जाएगा, और कहां का, मतलब कोई किसके प्यार में आएंगा, मालूम ही नहीं है, और यह ऐसा चालूर है लोगों का, पक्का वहम होने के बाद में अभी हमारे सामने यह होता है, कि बाकि उनको कोई प्राबलम ने, तीनों भी केस बताना, दो लड़किया है, एक लड़का, बाकि कुछ इसनी प्राबलम ने, खाणा, पिना, ठीक चल रहा है बराबर, खाते-पृते रहते हैं अगर काम नहीं करते बैठे रहते हैं, बास्पह मिलेगा तो में शादि करूंगा, और महां मिलेगा तो मेरा मेरा जैर जीव अच्छा जा जाएगा, अब हुनका ट्रेस नहीं हो रहा जब वो किसने हां बोलाँगा, तो वो problem नाबाब को आते रहता है, ये एक दिमाग में ऐसा पक्का विचार, एक delusional thought दिमाग में आते रहता है, ये delusions है, ये पक्का विचार, ये पक्का घ्रहमन में बेठा के रखा हुआ है, और उसमें फिर वो बच्चे जो है मतलब यह जो पेशेंट जो है वो कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं कभी-कभी इनमें आकिर बहुत एकदम पागल पन भी आ जाता है एकदम पुरा पागल बन जाते हैं और फिर उनका इलाज पकड़ पकड़ करना पड़ेगा अभी आज च्छो लाया तो आज कोई पागल पन इतना नहीं है कि पकड़ के लाओ और उनका जबर्दसी इलाज करो मगर इलाज करने को यह तैयर नहीं माबाब में उनको लाया हुआ है वो आ रहे हैं मैं तो मेलेंगा और मैं शादी करूंगा या करूंगा इस तरह के पेशेंट रहत बाते होंगे जरूर अच्छा लगा आपको वीडियो तो शेर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो हमारा जो है मक्सद वह सब के लिए मानसिक स्वास्चर वैसन मुक्त भारत इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा सब्सक्राइब करो